Hello everyone, myself Kheteshwar KP और आज का जो शॉर्ट टाइप नोट्स रिवीजन है, मैं आपके लिए एक और वीडियो लेक्चर लेके आया हूँ, ठीक है। और आज मैं बताऊँ आपको diagonalizable minimalpolynomial और determinate के बारे में, ठीक है। जितना ज़्यादा हो सके शॉर्ट टाइप से फटाफट से हम रिवीजन करते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं determinate. क्या है determinate? तो determinate क्या होता है कि जो भी आइगन वैल्यूज होती है उसका क्या होता है, प्रोडक्ट होता है, ठीक है। और नॉर्मल जैसे three cross three, two cross two की मैट्रिक्स होती है तो हम उसकी eigen values easily find out कर लेते हैं। लेकिन जब four cross four, five cross five की अगर मैट्रिक्स होती है तो उसका determinate हम कैसे सॉल्व करते हैं? तो देखिए कुछ बेसिक determinate आता है जिसमें शॉर्ट ट्रिक्स वगैरह यूज़ होती है, तो वो उस टाइप का आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। तो देखिए find determinant for another method. तो देखिए जब प्रिंसिपल डायगोनल क्या हो, नॉन जीरो, तो देखिए इस टाइप का हमें कोई determinate गिवन होगा, यानी कि देखिए ये, ये इस टाइप में और ये इस टाइप में क्या होगा, ज़ीरो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, इसको किसी एक रो या किसी एक कॉलम के करस्पॉन्डिंग क्या करेंगे, हम उसका एक्सपेंड करेंगे। तो देखिए इस वाले रो या इस वाले कॉलम में क्या है, नंबर ऑफ जीरोस ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे, किसी के भी करस्पॉन्डिंग क्या करेंगे, इसका determinate सॉल्व करेंगे। तो देखिए सिक्स से हाइड कर दिया, one two five and three, one two five and three, तो ये आ गया। तो इसका हमने सिंपल सा determinate सॉल्व किया थ्री क्रॉस थ्री का, तो इसका determinate कितना है, माइनस फोर्टी टू। क्लियर है कि जब फाइव क्रॉस फाइव का मैट्रिक्स आ जाए तब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए जब फाइव क्रॉस फाइव का आता है तो हम इसको क्या करेंगे, एक पार्टीशन के अंदर डिवाइड करेंगे। तो कैसे करेंगे, देखिए फाइव क्रॉस फाइव का है तो देखिए जो डायगोनल है और जो बैकवर्ड डायगोनल है उसको छोड़ के बाकी सभी जगह एंट्रीज क्या है, जीरोज है। देखिए यहाँ पे तो अगर जीरोज नहीं है तो एग्जाम में देखिए इस फिक्स शॉर्ट ट्रिक्स टाइप की ही determinate जो फिक्स होगी जिसका हम सॉल्यूशन इस फॉर्मेशन में कर सकते हैं, तो वैसे ही मैट्रिक्स आपको एग्जाम में पूछी जाएगी, ठीक है। कोई नई तरीके से आपको पूछेंगे नहीं, एक फिक्स पैटर्न होगा जैसे डायगोनल और ये बैकवर्ड डायगोनल, इस पर क्या एंट्रीज नॉन जीरो है और बाकी सभी एंट्रीज क्या है, जीरो जीरो। तो हम क्या करेंगे, ऑड ऑड ऑर्डर की है तो देखिए क्या करेंगे हम, सबसे पहले आप जो कॉर्नर कॉर्नर के है उसका determinate सॉल्व कर लीजिए। इसका इसका determinate कितना हो गया वन, इसका इसका फोर, क्लियर है। तो देखिए वन और फोर, वन माइनस फोर, ठीक है। अब देखिए आप थोड़ा अंदर आ जाइए, इसको ब्रेक कर दीजिए, इसको कट कर दीजिए, इसका काम हो गया है। कैसे हो गया, वन माइनस फोर, ठीक है, one into one minus two into two. अब आ जाइए, इसका काम हो गया। अब इसके अंदर वाले पे आ जाइए, इसके अंदर वाले पे, इसका भी ये वन, इसका भी ये वन, इसका भी ये टू, इसका भी ये टू, तो one into one minus two into two, ठीक है। तो वापस देखिए one minus one into minus two minus two. अब अंदर आ जाइए, अंदर कितना है, वन है, तो इसको भी वन से मल्टीप्लाई करवाना है इंटू वन। तो देखिए इसका आंसर आ गया माइनस थ्री इंटू इसका भी माइनस थ्री इंटू वन, यानी कि माइनस माइनस प्लस का नौ आ गया। तो इसका determinate कितना हो जाएगा, प्लस का नौ हो जाएगा। अब देखिए अब आ जाइए सिक्स क्रॉस सिक्स पे आ जाइए, तो इसको भी सेम इसी पैटर्न से सॉल्व करना है। तो देखिए पहले बाहर वाला वन इंटू वन, फिर माइनस टू इंटू टू, तो ये आ गया माइनस का थ्री, ठीक है। फिर मल्टीप्लाई अंदर वाले ब्लॉक पे आ जाइए, वन इंटू वन और two into two, minus three आ गया ये भी, ठीक है। फिर आ जाइए अंदर वाले ब्लॉक पे one into one and minus four into into two, तो ये आ गया minus four, minus four, minus four आ गया। तो आप वैल्यू कितनी आई, minus three, minus three and minus three, कितना आ गया, माइनस का ट्वेंटी सेवन। तो इस फिक्स टाइप के determinate आपको पूछे जा सकते हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, ज़्यादा माथा पची नहीं करनी है। टू क्रॉस टू के ब्लॉक में पहले सबसे ऊपर वाला ब्लॉक, फिर उसके अंदर वाला, फिर उसके अंदर वाला, इस तरह से आपको डिवाइड करते रहना है, ठीक है। फिर और सभी determinate का क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है हमको। अब आ जाइए थोड़ी प्रॉपर्टी है, देखिए चेंज करेंगे टू रोज और टू कॉलम, तो determinate टू रोज या कॉलम के अंदर अगर इंटरचेंज करें, दो रोज को क्या करें इंटरचेंज करें या दो कॉलम को इंटरचेंज करें, तो determinate क्या होगा, नेगेटिव। जैसे प्लस का नाइन है तो determinate क्या हो जाएगा, टू रो को इंटरचेंज करने से माइनस का नौ हो जाएगा, ठीक है। और determinate ए ट्रांसपोज का निकालो या फिर determinate ए का निकालो, वो क्या होता है हमेशा इक्वल होता है। को फैक्टर क्या होता है, minus I to the power I plus J M I J, और एम आई जे यहाँ पे क्या है, माइनर है, क्लियर है। अब देखिए जिस रो या जिस कॉलम के करस्पॉन्डिंग अगर हम को फैक्टर निकाल लें, जैसे सपोज कीजिए फर्स्ट रो के करस्पॉन्डिंग हमने क्या निकाल लिया, को फैक्टर, तो उसी रो के जो एलिमेंट है उसका अगर को फैक्टर से मल्टीप्लाई करवाए तो हमें क्या मिलेगा, determinate मिलेगा। और दूसरी रो से अगर हमने determinate को फैक्टर को अनदर रो से हमने मल्टीप्लाई करवा दिया तो हमें क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा, ठीक है। उसी रो से करवाएंगे मल्टीप्लाई करस्पॉन्डिंग तो हमें determinate मिलेगा, और दूसरी रो से करवाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया मैंने। आप देखिए टू का को फैक्टर कितना है, ये माइनस फाइव, वन का को फैक्टर है, फिर माइनस फिफ्टीन और माइनस वन का को फैक्टर है फाइव। तो इन रोज़ को, फर्स्ट रो को इसके करस्पॉन्डिंग क्या करवाएंगे, determinate करवाएंगे। तो देखिए इसका determinate हमें मिल गया ये, और अगर दूसरी रो से हमने करवा दिया तो हमें आंसर कितना मिला, ज़ीरो मिला, क्लियर है। अब देखिए अगर ए कोई नॉन ज़ीरो, जिसका determinate नॉन ज़ीरो है, नॉन सिंगुलर है, तो उसका determinate देख लीजिए, इस तरह से इन्वर्स फाइंड आउट करते हैं, adjoint A upon determinant A, ठीक है। ये कुछ फॉर्मूले होते हैं, ये आप याद कर लीजिए। एडजॉइंट ए का determinate क्या होता है, मॉड ए की power N minus, mod A नहीं sorry, determinant of A to the power N minus one, जो एन क्या है, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स है, क्लियर है। जब एडजॉइंट दो बार आ जाए तो हम क्या करेंगे, determinate ए की पावर एन माइनस वन का होल स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तीन बार आ जाए तो determinate ए की पावर क्या करेंगे, एन माइनस वन की घात पावर थ्री करेंगे। मतलब determinate ए की पावर एन माइनस वन तो फिक्स रहेगा कि जितने determinate एडजॉइंट आएंगे उतनी ही उसकी क्या हो जाएगी, पावर हो जाएगी। देखिए इसमें दो एडजॉइंट है तो इसकी पावर दो है, इसमें एडजॉइंट तीन है, इसकी पावर कितनी है, तीन है। तो इसको थोड़ा आपको याद रखना है।
अब यहाँ देखिए determinate नहीं है, यहाँ सिंपल सी ब्रैकेट है, एडजॉइंट एडजॉइंट ए का नॉर्मल ब्रैकेट है, यहाँ पर determinate नहीं है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या होगी, ए डॉट determinate ए की power n minus two, clear है। तो यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल मैंने लिया है, ए फोर क्रॉस फोर की मैट्रिक्स है, determinate थ्री है। तो देखिए एडजॉइंट एडजॉइंट ए की वैल्यू क्या आएगी, ए determinate ए की पावर एन माइनस टू। देखिए ये वाला फॉर्मूला यूज़ किया हमने, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला हमने यूज़ किया। अब देखिए इसमें एन की वैल्यू कितनी है, फोर, तो फोर किया, determinate ए की वैल्यू गिवन है थ्री, तो वैल्यू आ गई नाइन है। अब देखिए इसका determinate निकालना है, यानी कि क्या होता है, determinate ए की पावर कितने एडजॉइंट है, टू एडजॉइंट है, तो एन माइनस वन की पावर टू, तो ये आ गया थ्री की पावर फोर माइनस वन का होल स्क्वायर, तो क्या आ गया थ्री की पावर नाइन, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी। अब देखिए इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको आप क्या करना है, नोट करना है। देखिए अगर ए डायग्नोजिबल है तो A square A cube A four dot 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 so on also भी क्या होगा, डायग्नोजिबल होगा। क्लियर है। ए स्क्वायर डायग्नोजिबल है तो A need not be a diagonalizable. Clear है। जैसे अब देखिए ए हमने ले लिया जीरो वन जीरो जीरो, तो इसका मिनिमल पॉलिनोमियल क्या होगा, एक्स स्क्वायर, क्योंकि नॉन जीरो नीलपोटेंट मैट्रिक्स है, ठीक है, तो ये क्या डायग्नोजिबल नहीं है। लेकिन जब हम इसका ए स्क्वायर निकालेंगे तो वो क्या आएगी, जीरो मैट्रिक्स, तो वो तो डायग्नोजिबल है। तो अब देखिए इसको होल्ड कर रहा है, ए स्क्वायर डायग्नोजिबल है लेकिन A need not be a diagonalizable, तो इस एग्जाम्पल से हम इसको वेरीफाई कर रहे हैं। क्लियर है, ठीक है। अब देखिए दूसरा, ए और बी डायग्नोजिबल है but A plus B need not be a diagonalizable. कैसे है, देखिए ये भी एग्जाम्पल, आपकी छोटी छोटी चीज़ें आप नोट कर लीजिएगा। देखिए ए क्या है, वन जीरो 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 और लैम्डा उसकी कितनी है, जीरो वन। अब बी हमने ले लिया जीरो वन जीरो वन, इस चीज़ की आइगन वैल्यूज क्या है, जीरो कॉमा वन। अब देखिए डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है तो क्या होगा, डायग्नोजिबल होगा। अब देखिए जब हम ए प्लस बी निकालेंगे तो क्या आएगी इसकी eigen values one one one, A M इसकी कितनी आ रही है टू, लेकिन जी एम इसकी कितनी आ रही है वन, तो क्या होगी नॉट डायग्नोजिबल। देख लीजिए नॉन जीरो नीलपोटेंट मैट्रिक्स है जिसकी आइगन वैल्यूज कितनी है वन है, तो ए अगर और बी डायग्नोजिबल है तो A plus B need not be a diagonalizable इस एग्जाम्पल की हेल्प से, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ों को आप नोट कर लीजिएगा। ए प्लस बी डायग्नोजिबल है but A and B not diagonalizable, कैसे, देखिए ए ये है बी ये है, ए प्लस बी डायग्नोजिबल है, ए प्लस बी आ रही है ना आइडेंटिटी मैट्रिक्स जो कि डायग्नोजिबल है, बट ए डायग्नोजिबल नहीं है, बी भी नीलपोटेंट नॉन जीरो मैट्रिक्स है, ये भी डायग्नोजिबल नहीं है। क्लियर है। अब अगली पे आ जाइए, A and B diagonalizable then A B need not be diagonalizable. कैसे, देखिए ए हमने ले लिया one zero zero minus one जिसकी डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है one comma minus one, B देखिए one one zero minus one जिसकी डिस्टिंक्ट आइगन वैल्यू है वन कॉमा माइनस वन, तो ए बी हमने मल्टीप्लाई करवाया, आप मल्टीप्लाई करवा के देख सकते हैं, तो क्या आएगी नॉन जीरो नीलपोटेंट मैट्रिक्स आ जाएगी जो कि नेवर बी ए डायग्नोजिबल। तो ए एंड बी डायग्नोजिबल है बट ए बी डायग्नोजिबल हो ये जरूरी नहीं है। क्लियर है। अब देखिए All invertible matrix are diagonalizable, ये स्टेटमेंट ट्रू है या फिर फॉल्स है, ये चेक करना हमें। तो ये क्या है, फॉल्स है। कैसे, देखिए ये वाली मैट्रिक्स ले लीजिए, वन जीरो जीरो वन, इसका determinate कितना आ रहा है, वन आ रहा है, इन्वर्टिबल है बट ये मैट्रिक्स डायगोनाइजेबल नहीं है। All singular matrix are diagonal false, जो ऑल सिंगुलर मैट्रिक्स है वो डायगोनाइजेबल है, गलत। ले लीजिए आप zero one zero zero, singular है बट डायगोनाइजेबल नहीं है। देखिए यहाँ पे मैंने दे रखा है सब कुछ विथ हिंट दे रखा है, आप देख सकते हैं। तो डायगोनाइजेबल का determinate से कोई कनेक्शन नहीं है, ये आप थोड़ा नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो determinate का डायगोनाइजेबल से कोई कनेक्शन नहीं है। अब आ जाइए नेक्स्ट पेज पे। देखिए हमारे पास फॉर्मूला है टू क्रॉस टू की आ, कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, एक, एक कोई स्क्वायर मैट्रिक्स है, जिसका टू क्रॉस टू का अगर हमें कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल फाइंड आउट करना है तो कैसे करते हैं, lambda square minus trace of A lambda plus determinant A equal to zero. Three cross three के लिए lambda cube minus trace of A lambda square plus cofactor A one one A two two A three three lambda minus determinant of A equal to zero, ठीक है। अब क्या करना है, फाइंड आइगन वैल्यूज, ठीक है, न्यू टॉपिक है। अब देखिए each eigen values get eigen vector, ठीक है, तो वो क्या होगा, एल आई है, तो क्या करना, देखिए आइगन वेक्टर आइगन वैल्यू के करस्पॉन्डिंग जो भी वेक्टर में फाइंड आउट होता है वो क्या होता है, आइगन वेक्टर, क्लियर है। अब देखिए डायगोनाइजेबल है तो क्या होगा, A M equal to G M if and only if की कंडीशन है। इसके बारे में थोड़ा अगले पेज पे आपको रिपीट करूंगा एकदम अच्छे से। अब देखिए आइगन वैल्यूज कितनी बार रिपीट हो रहा है तो वो क्या कहलाता है, ए एम, और उस आइगन वैल्यूज के करस्पॉन्डिंग कितने एल आई वेक्टर हमको फाइंड आउट मिल रहे हैं वो क्या कहलाती है उसकी जी एम, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं सिंपल सा लॉजिक मैंने लगाया है, ठीक है। अब देखिए ए एम क्या होता है, number of eigen values, clear है। G M number of block of this eigen values, कितने जॉर्डन ब्लॉक इसमें फाइंड आउट हो रहे हैं वो उसकी क्या कहलाती है, जी एम। अब आ जाइए मिनिमल पॉलिनोमियल, बहुत ही अच्छा टॉपिक है, ठीक है। और इसके ऊपर एक मैंने Companian Matrix का अगर एक टॉपिक लिया हुआ है जिसके शॉर्ट टाइप नोट्स भी मैंने प्रोवाइड करवा रखे हैं, उसकी वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो वो उस वीडियो की लिंक को आप ओपन करके Companian Matrix का भी देख सकते हैं, जिसका मिनिमल पॉलिनोमियल और कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल इक्वल होता है, ठीक है, वो आप चेक कर सकते हैं। अब देखिए मिनिमल पॉलिनोमियल में डिफरेंट आइगन वैल्यूज है तो कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल और मिनिमल पॉलिनोमियल क्या होगा, इक्वल होगा, क्लियर है। और अगर आइगन वैल्यूज सेम है, ठीक है, तो हमें चेक करना पड़ेगा कि कौन सा फैक्टर जीरो को अप्रोच कर रहा है। तो जैसे देखिए मिनिमल पॉलिनो क्या कहते हैं इसको, कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल है टी माइनस थ्री की power two and T minus two. तो आप देखिए एक फैक्टर इसका ले लीजिए, एक फैक्टर इसका ले लीजिए, अगर जीरो के इक्वल हो गया तो मिनिमल पॉलिनोमियल ही है, अगर जीरो नहीं हुआ इसका मतलब ये पूरा ही क्या होगा उसका मिनिमल पॉलिनोमियल। ये देख लीजिए आप, मतलब इसके दो फैक्टर हैं, इसका एक ही फैक्टर है, एक फैक्टर तो ये लेना ही लेना है, इसका एक फैक्टर ये भी लेना है, ठीक है। अगर ये जीरो को अप्रोच कर रहा है तो मिनिमल पॉलिनोमियल हो जाएगा, अगर नहीं कर रहा है तो इसके दोनों फैक्टर लेने जरूरी है, ठीक है। तो ये देखिए, अब देखिए ट्रिक्स कैसी है, अगर four five cross five, five cross five की गिवन हो और फोर क्रॉस फोर आएगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे फोर क्रॉस फोर लिख लीजिए, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पे, फोर क्रॉस फोर आएगा और फाइव क्रॉस फाइव की गिवन है तो डायगोनाइजेबल ब्लॉक है, तो उससे हम क्या करेंगे, पार्टीशन करके अलग अलग करके उन सभी फंक्शन का डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। और फिर से आप क्या करेंगे, सभी फंक्शन का एलसीएम लेंगे किसका, कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन का, वही उसका क्या होगा, मिनिमल पॉलिनोमियल होगा। देखिए ये रही एक मैट्रिक्स है फाइव क्रॉस फाइव की, इसको हमने थ्री क्रॉस थ्री का ब्लॉक और टू क्रॉस टू का ब्लॉक ले लिया। अब देखिए इसका मिनिमल कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल क्या आ रहा है, टी माइनस फोर की पावर थ्री और इसका आ रहा है टी माइनस फोर की पावर टू, ठीक है। ये देखिए एक और एक दो भागों में ब्रेक कर दिया, तो इसकी थ्री पावर में, इसकी टू पावर में। अब देखिए एलसीएम लेंगे इस दोनों फंक्शन का, तो क्या आएगा, टी माइनस फोर की पावर थ्री, ये क्या होगा इसका मिनिमल पॉलिनोमियल। क्लियर क्लियर है। अब देखिए और आ जाइए, इसमें टू क्रॉस टू का ब्लॉक डिवाइड कर दिया। अब देखिए इसकी आइगन वैल्यू चेक करेंगे तो कितनी आएगी, टू टू, और इसकी आइगन वैल्यू चेक करेंगे तो आएगी टू कॉमा थ्री। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आ गया, इसका ये आ गया, तो इसका दोनों को क्या लेंगे हम, एलसीएम। एलसीएम में ये फैक्टर बड़ा है ये और एक ही आ जाएगा, ये देख लीजिए, ठीक है। ये भी एक तरह से आप कर सकते हैं। और देखिए अगर मिनिमल पॉलिनोमियल लीनियर नहीं है तो वो डायग्नोजेबल नहीं है, यानी कि डायग्नोजेबल के लिए क्या होता है, इफ एंड ऑनली इफ की कंडीशन आती है कि लीनियर मोनिक फैक्टर होना चाहिए, कहाँ पे, मिनिमल पॉलिनोमियल में, ठीक है, तो वो डायग्नोजेबल होगा, अदरवाइज नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए E M equal to G M है, तो इफ एंड ओनली इफ, ये देखिए किसकी कंडीशन है, इफ एंड ओनली इफ की, तो वो डायग्नोजेबल होगा। अब देखिए N L I eigen vector है तो वो डायग्नोजेबल होगा, ये भी इफ एंड ओनली इफ की कंडीशन है, ठीक है, आप नोट करते रहिए। Minimal polynomial linear monic factor है तो वो भी इफ एंड ओनली इफ की कंडीशन होल्ड कर रहा है, क्या है, डायग्नोजेबल है, ठीक है। आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट है तो डायग्नोजेबल होगा, लेकिन डिस्टिंक्ट है, सॉरी आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट है तो डायग्नोजेबल होगा, लेकिन डायग्नोजेबल है तो वो उसकी आइगन वैल्यूज डिस्टिंक्ट हो ये जरूरी नहीं है। तो आप क्या एग्जाम्पल लोगे, आप एग्जाम्पल लोगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स। क्या लोगे, identity matrix. Two cross two का लो, थ्री क्रॉस थ्री का लो, चाहे फोर क्रॉस फोर का लो, उसमें ईच आइगन वैल्यूज क्या होती है, one, but distinct eigen value नहीं है बट वो डायग्नोजेबल है, तो वो कन्वर्स को ट्रू नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये कन्वर्स नॉट ट्रू मैंने लिखा है, देखिए। अब आ जाइए सिमिलर मैट्रिक्स। सिमिलर मैट्रिक्स में क्या क्या इक्वल होता है, क्या का इक्वल नहीं होता है, उन चीज़ों को आप नोट करिएगा। अब देखिए सिमिलर मैट्रिक्स में क्या क्या होता है, क्या क्या इक्वल नहीं होता है। अब देखिए डीसी टर्म, डीसी होता है, ये देखिए डीसी टर्म क्या होता है, determinant, characteristic, trace, eigen values, rank और मिनिमल पॉलिनोमियल, ये क्या होता है, इक्वल होता है किसमें, सिमिलर मैट्रिक्स में। Eigen vector need not be same, clear है। ये कि डीसी टर्म इक्वल है तो ए और B need not be a similar, ठीक है। देखिए इसमें कन्वर्स ट्रू नहीं करेगा, सिमिलर मैट्रिक्स है तो डीसी टर्म इक्वल होगा, लेकिन डीसी टर्म इक्वल है तो वो सिमिलर मैट्रिक्स हो ये जरूरी नहीं है, क्लियर है।
अब देखिए इक्विवेलेंस मैट्रिक्स क्या होती है, यानी कि इस ये नोटेशन है इसका, rank of A equal to rank of B होता है, but eigen values characteristic minimal polynomial need not be a equal. Clear है। इसमें इक्विवेलेंस में क्या चेक करते हैं, रैंक चेक करते हैं। कॉन्ग्रुएंस में क्या चेक करते हैं कि ए और बी की पॉजिटिव आइगन वैल्यूज जो लैम्डा है वो क्या हो, इक्वल हो। सपोज करिए इसकी अगर eigen values two positive eigen values है तो इसकी भी कितनी होनी चाहिए, प्लस टू आइगन वैल्यूज होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए वन टू माइनस फोर लिया है, इसमें लिया टू थ्री माइनस सिक्स, तो देखिए दो आइगन वैल्यूज क्या है, इक्वल है, लैम्डा इक्वल टू टू, इसमें भी लैम्डा इक्वल टू टू, यानी कि मतलब कि दो आइगन लैम्डा जो पॉजिटिव लैम्डा है वो कितने हैं, टू है, इसमें पॉजिटिव लैम्डा कितने हैं, टू है, और किसमें, कॉन्ग्रुएंस में, ठीक है। जो नंबर ऑफ पॉजिटिव लैम्डास होंगे वो क्या होंगे, इक्वल होंगे, और rank characteristic polynomial minimal polynomial need not be equal. Clear है ना, ये जरूरी नहीं है। अब अगले पे आ जाइए, rank sorry determinant of A determinant of B, ठीक है, नॉट इक्वल टू जीरो है, यानी कि non zero non singular matrix है, तो A B similar to B है, देन डी सी टर्म क्या होगा, इक्वल होगा, ठीक है। और अगर ये नॉट इक्वल टू जीरो है, not given, then D C term D C T E same, R M need not be same. देखिए ए का determinant बी का determinant not equal to zero है तो डी सी टर्म इक्वल होगा। अगर A B similar to A B है तो डी सी टर्म इक्वल होगा। लेकिन जब determinate ए और determinant B not equal to zero given नहीं है क्वेश्चन में, यानी कि सिंगुलर हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, D C T E same होगा और रैंक और minimal polynomial need not be same. Clear है, ये चीज़ थी। अब आ जाइए नेक्स्ट पेज पे। देखिए जितना ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ मैं, क्योंकि देखो पूरे शरीर के अंदर एलर्जी हो चुकी है मेरे मेरे को, ठीक है, और टैबलेट्स चल रही है मेरी, तो दिन भर हॉस्पिटल का चक्कर लगा रहा हूँ मैं, तो जितना कोशिश हो रही है मेरी कि मैं जितना ज़्यादा हो सके आपको मैं शॉर्ट टाइप नोट्स प्रोवाइड करवा सकूँ, ठीक है, तो कोशिश कर रहा हूँ मैं कि आप लोगों के लिए मैं जल्दी से जल्दी अंदर अरेंज कर पाऊँ, ठीक है। अब आ जाइए मिनिमल पॉलिनोमियल के अंदर कि जब मैट्रिक्स में एन क्रॉस एन में क्या हो, N less than equal to three की हो तो वो ऑलवेज क्या होगी, डायगोनाइजेबल होगी, ठीक है, ठीक है। अब देखिए अगले पे आ जाइए। देखिए मिनिमल पॉलिनोमियल में वह ब्लॉक फिक्स होगा। देखिए मिनिमल पॉलिनोमियल में जो वह ब्लॉक फिक्स होगा क्या होगा, देखिए, और रिमाइंडर ब्लॉक पॉलिनोमियल पता करेंगे और ब्लॉक से देखिए क्या कहना क्या चाह रहा है ये, देखिए देखिए, ठीक है। अब देखिए सीधा क्वेश्चन पे आता हूँ कि कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल गिवन है एक्स माइनस वन की पावर टू एक्स माइनस टू और मिनिमल पॉलिनोमियल है x minus one x minus two. तो देखिए जो इसकी पावर वन है इसकी पावर वन है तो वन क्रॉस वन का ब्लॉक फिक्स हो चुका है, ठीक है, वन क्रॉस वन का ब्लॉक फिक्स हो चुका है। तो इसमें देखिए इसमें टू क्रॉस टू का ब्लॉक है, तो यानी कि वन क्रॉस वन का लेंगे और एक दूसरा लेंगे वन क्रॉस वन का। देखिए सारे वन क्रॉस वन के आएँगे, सिंपल सा लॉजिक लेना इसमें, ठीक है। और देखिए ए एम कितनी आ रही है, eigen values one repeated two बार, और इसके ब्लॉक कितने बन रहे हैं टू, तो जी एम इसकी कितनी होगी टू, और ए एम भी वन टू, ठीक है, ये भी ब्लॉक क्या हो गया, सिंपल हो गया। यहाँ पे आइए, एक्स माइनस वन की पावर फोर है, एक्स माइनस टू की पावर टू है, और इसमें एक्स माइनस टू की पावर टू है, एक्स माइनस वन की पावर टू है। अब देखिए टू क्रॉस टू का एक ब्लॉक बनेगा zero zero one zero two, ये sorry two one zero two, क्योंकि करेक्टरिस्टिक और मिनिमल इक्वल है दोनों में। अब इसमें देखिए two cross two order degree two आ चुकी है, ठीक है, और करेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल कितनी है, डिग्री चार। तो अब देखिए चार तक लाने के लिए अपन क्या करेंगे, टू क्रॉस टू का फिक्स रहेगा, चार लाना है तो या तो फिर टू क्रॉस टू लेंगे या two cross two one cross one या फिर वन क्रॉस वन, ये भी अपन कर सकते हैं। जो मिनिमल पॉलिनोमियल में दे रखा है वो तो फिक्स रहेगा, या तो ब्लॉक उससे कम ऑर्डर का होगा या फिर उसके इक्वल का होगा। तो देखिए one zero one one zero one, ये देखिए इसके लिए, ठीक है। फिर टू क्रॉस टू का ले लेते हैं, तो देखिए ये वापस टू क्रॉस टू का ले लिया और ये फिक्स दे रखा है टू क्रॉस टू का, ये आ गया, ठीक है। अब देखिए टू क्रॉस टू का ले लिया, अब हम इसके बराबर तो ले लिया इसमें, तो इसको वन क्रॉस वन और वन क्रॉस वन में भी डिवाइड कर सकते हैं। ये देखिए one cross one, one cross one और ये टू क्रॉस टू। अब देखिए ए एम इसकी कितनी है, टू है, जी एम इसका कितना है, एक ही ब्लॉक बन रहा है, तो देखिए जी एम ऑफ टू कितना आ रहा है, ओनली फॉर वन, ठीक है। और इसमें ए एम देखिए कितना है, वन के लिए फोर है, जी एम देखिए टू का वन के लिए एक वन एंड वन टू, कितने ब्लॉक इसके टू, ये देखिए इसमें आ जाइए ए एम टू की वन टू है, जी एम वन की कितनी है टू है, सॉरी जी एम वन की कितनी है वन। अब देखिए ए एम वन की कितनी है फोर है, ए एम वन के फोर है, लेकिन ब्लॉक कितने हैं वन के, वो जी एम कहलाएगी वन टू एंड थ्री, ये थ्री आ गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के शॉर्ट टाइप नोट्स। और अगर आप चाहते हो कि अगर मैं कोई टेस्ट वगैरह आपके लिए अरेंज करूँ छब्बीस नवंबर से पहले एग्ज़ाम के लिए, तो आप प्लीज़ मेरे को कमेंट बॉक्स में मैसेज करें। और अगर गेट Test Series अगर आप चाहते हो तो भी मेरे को कमेंट करें, ठीक है। और इस बार मैं गेट के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग Questions आप सभी के लिए लेके आना चाहता हूँ। तो जैसे देखिए इस Csir Net के अंदर मैंने टोटल फिफ्टी टेस्ट लिए, जिसकी pdf भी मैंने आप सभी को प्रोवाइड करवा दी है। सॉल्यूशन के लिए आपको यूट्यूब चैनल पे आना पड़ेगा, ठीक है। मैं भी इतना आप सभी को प्रोवाइड व्हाट्सएप पे करवा नहीं पाऊँगा, ठीक है। वैसे भी मेरे को व्हाट्सएप पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं जिसका मैं पॉसिबल हो पाता हूँ तो मैं सॉल्यूशन कर लेता हूँ, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मेरे को अभी टाइम नहीं मिल पाता है कि मैं आपकी हर एक प्रॉब्लम का मैं आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। तो जितना ज़्यादा हो होगा मैं आपके लिए कोशिश करूँगा। तो अगर फ़िलहाल आपको नेट की एग्ज़ाम के बाद, अगर नेट के एग्ज़ाम से पहले अगर आपको कोई टेस्ट प्रोवाइड करवाना मतलब आप चाहते हो तो मेरे को कमेंट करें, या और उसके बाद छब्बीस नवंबर के बाद अगर गेट की Test Series आप चाहते हो तो भी मेरे को कमेंट करें, ठीक है। Okay, good night, take care.